जय माँ इंद्राक्षी, जय अम्बे। Shri Indrakshi Dhaam में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आज के दिन जिन जातकों का जन्म दिवस है, मैरिज एनिवर्सरी है, उन सभी को हमारी तरफ से बहुत बहुत शुभकामनाएं। मनुष्य अपने भाग्य को जन्म पत्रिका के भाग्य भाव से देख सकता है। कई बार आदमी कर रहा उठता है कि मैंने ऐसा कौन सा कर्म किया है कि जिसमें मेरा भाग्य मेरा साथ नहीं देता। तो आपका भाग्य आपका साथ नहीं देता, उसका कारण छिपा है आपकी जन्म पत्रिका के नवम भाव में, यानी कि आपके भाग्य भाव में। ऐसी ही कुछ जानकारी इस अंक में हम आपको देने वाले हैं। आइए पहले आज का पंचांग देखते हैं। 23 अप्रैल सन 2022, दिन शनिवार, बैसाख माह, कृष्ण पक्ष, संवत दो हज़ार उनासी, तिथि सप्तमी, नक्षत्र उत्तराषाढ़ा, राहु काल नौ से साढ़े दस, दिशा शूल पूर्व दिशा। सबसे पहले तो जन्म पत्रिका में हम आपको ये बता दें कि भाग्य भाव कौन सा होता है। ये देखिए आपके सामने कुंडली है। इस कुंडली में जहां ये निशान है, तीर का निशान चल रहा है रुका, ये नवम भाव होता है, इसे हम भाग्य भाव कहते हैं। ठीक है। अब भाग्य भाव में विपरीत ग्रहों का बैठना, जैसे देखो इसमें मंगल शनि बैठ गए, या भाग्य भाव में ग्रहण का लगना, जैसे सूर्य और का बैठना, ये भाग्य भाव सभी की कुंडलियों में नवम भाव भाग्य भाव होता है, जो भाग्य का विस्तार करता है, भाग्य की जानकारी देता है, भाग्य को वास्तव में अच्छा भाग्य बना देता है। लेकिन विपरीत ग्रह यदि किसी व्यक्ति के भाग्य भाव में बैठे हों, उस व्यक्ति को जीवन के नाच नचा देगा। अनेकों प्रकार की दिक्कतें, मुसीबतें उस व्यक्ति के जीवन में आएंगी। तो ध्यान रखना, हर जन्म पत्रिका का नवम भाव भाग्य भाव होता है, जो वैदिक विधि से बनती है। हम वैदिक विधि की बात कर रहे हैं। कुछ लोग और भी अनेकों प्रकार की पद्धति हैं, लेकिन मैं यहाँ अपनी मूल भारतीय पद्धति की आपसे बात कर रहा हूँ। अब जिसके पास कुंडली ना हो तो वो कैसे करे, वो कैसे अपने भाग्य भाव को पहचाने, अपने भाग्य को पहचाने? हाथ की रेखाओं से। जैसे आपकी हथेली में एक होती है भाग्य रेखा, जिसे हम लक लाइन कहते हैं।
आपकी मिडल फिंगर के नीचे शनि पर्वत है, यहाँ तक ये भाग्य रेखा जाती है। भाग्य रेखा से भाग्य भाव को जाना जा सकता है, भाग्य को जाना जा सकता है। आज हम आपको दो ही बातें बता रहे हैं। यदि भाग्य भाव में ग्रह अशुभ होंगे और जब उन ग्रहों की यदि महादशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा आपके ऊपर लगेगी, कहीं ना कहीं जीवन में बड़ी दिक्कतें आ सकती हैं। ऐसे ही यदि भाग्य भाव में शुभ ग्रह हैं, उन्हीं की अंतर्दशा, प्रत्यंतरदशा, महादशा है कोई भी, और भाग्य भाव का स्वामी उच्च स्थिति में बैठा है, तो आप माने ना माने आपको बहुत बढ़िया लाभ मिलेगा। कई बार भाग्य भाव का स्वामी भाग्य में ही, भाग्य भाव में ही उच्च स्थिति का होकर के बैठता है। जन्म से ही उस व्यक्ति की हथेली में, उसके हाथ में सोने की चम्मच आ जाती है। कहने का भाव, उसको इतने सुख की प्राप्ति होती है। अब किसके भाग्य भाव में क्या ग्रह है, किसके भाग्य भाव में क्या राशि है, ये तो देखो देखने से पता लगता है। जिनकी जन्म पत्रिकाएं नहीं है वो अपनी हथेली से इस चीज का अध्ययन किसी भी मर्मज्ञ से करा सकते हैं। तो आज ये हमारा छोटा सा सब्जेक्ट आपके लिए हमने ये प्रस्तुत किया। इसमें यही हमने आपको बताना चाह रहे हैं कि कई बार आपका भाग्य साथ न दे, भाग्य आपको लगे कि बिल्कुल जैसे रुक गया है, उस स्थिति में आपकी जन्म पत्रिका के भाग्य भाव की स्थिति क्या है उसके उपाय कर लेनी चाहिए। मंगल है भाग्य भाव के स्वामी, तो मंगल से संबंधित दान कर सकते हैं, मंगलवार का व्रत रख सकते हैं, मंगल विषय की पूजा कर सकते हैं। बृहस्पति है तो बृहस्पति से संबंधित पीला तिलक लगा सकते हैं, पीला रंग का दान कर सकते हैं, बृहस्पति का बीजात्मक मंत्र पढ़ सकते हैं, विष्णु चालीसा पढ़ सकते हैं, सहस्त्र नाम पढ़ सकते हैं। सूर्य है तो सूर्य चालीसा पढ़ सकते हैं, आदित्य हृदय स्तोत्र पढ़ सकते हैं, रोज नहीं तो रविवार कर सकते हैं। तो यहाँ तो कोई विशेष उपाय तो मैं बताऊंगा नहीं, क्योंकि सबकी कुंडली में अलग अलग स्थिति होती है भाग्य भाव के स्वामी की, है ना। तो कहने का भाव कि भाग्य भाव को चमका लें, भाग्य भाव के ग्रहों को मजबूत बना लें, तो आपके जीवन में आनंद की प्राप्ति होगी। और एक चीज और बताऊंगा, आइए उससे पहले समय चला आज की ध्यानमाला का। ध्यानमाला से जुड़ते हैं, हम जुड़ते हैं भगवान श्री बटुक भैरव से।
ॐ करकलितकपाला कुण्डली दण्डपाणिस्तरुणतिमिरनीलो व्यालयज्ञोपवीति क्रतुसमय सपर्याद् विघ्नविच्छेद हेतुर्जयति बटुकनाथा सिद्धिदा साधकानां। जयति बटुकनाथा सिद्धिदा साधकानां। ॐ देव्यराज्य।
सेव्यमान पावनाग्रिपङ्कजं व्यालयज्ञसूत्रमिन्दुशेखरं कृपाकरं नारदादियोगवृन्दिवन्दितं दिगम्बरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। भानुकोटिभास्वरं भवाब्धितारकं परं नीलकण्ठमीप्सितार्थदायकं त्रिलोचनं कालकालमम्बुजाक्षमक्षशूलमक्षरं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। शूलटङ्कपाशदण्डपाणिमादिकारणं श्यामकायमादिदेवमक्षरं निरामयं भीमविक्रमं प्रभुविचित्रताण्डवप्रियं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। भुक्तिमुक्तिदायकं प्रशस्तचारुविग्रहं भक्तवत्सलं समस्तलोकलोकविग्रहं भूतसङ्गनायकं विशालकीर्तिदायकं काशीवासलोकपुण्यपापशोधकं विभुं नीतिमार्गकोविदं पुरातनं जगत्पतिं काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे। काशिकापुरादिनाथ कालभैरवं भजे।
कवच बनाएं, ध्यान करें। बटु भैरव जी का शुभ आशीष हम सबके ऊपर बरस रहा है। ओम बोलते हुए नेत्र खोलें, सामान्य हो जाए। देखो साधकों, अब भाग्य भाव की तो हमने आपको बात बता दी, भाग्य भाव कुंडली में कहाँ होता है ये भी आपको समझा दिया। जो साधक अच्छे से अपनी साधना को तल्लीनता के साथ करते हैं, अच्छे से अपने गुरु मंत्र को, इष्ट मंत्र को, या जो भी आपको आपके गुरु ने आपको मंत्र दिए हैं, या आप कोई जिनसे आप जिस भी देवी देवता की बहुत अच्छे से भक्ति करते हैं, यदि आप अपने आराध्य की भक्ति में बहुत अच्छे से लीन रहते हैं तो भी आपका भाग्य भाव अच्छा हो जाता है। ये भी बात बहुत सत्य है। आपका गुरु मंत्र आपके भाग्य भाव को सुरमौर बना देता है, चमका देता है। सही रूप से कार्य करना, सही जीवन जीना, नेक नियति के रास्तों पर चलना, और अपने आराध्य को मन से ध्याना आपके भाग्य में चार चांद लगा देता है। परम पूज्य गुरुदेव ने एक बात कही है कि मनुष्य अपने भाग्य का निर्माता आप है। भाई बिल्कुल है, क्योंकि जैसा हम कर्म करेंगे वैसा ही हमारा भाग्य बन जाता है। तो इसलिए एक बात हमने आपको ये भी बताई है कि जो साधक प्रवृत्ति के आप में से हैं तो उन्हें इतनी चिंता की आवश्यकता नहीं है। आप अपनी साधना में लीन रहिए, आपका भाग्य स्वयं बन जाएगा, वहां डरने की आवश्यकता नहीं है। लेकिन जो लोग बहुत अच्छे से मंत्र नहीं पढ़ पाते, कोई गुरुदीक्षित नहीं होते हैं, या जो कुछ भी अच्छे से नहीं कर पाते, या बहुत ही ज़्यादा कहीं ना कहीं भंवर में धंसे हैं, तो एक बार अपनी कुंडली का अवलोकन या हाथ की रेखाओं का अवलोकन, भाग्य भाव का अवलोकन किसी मर्मज्ञ से आप लोग जरूर करवा लें। जिन जिन साधकों की जन्म पत्रिकाएं संस्थान में हैं, शीघ्र से शीघ्र भेजने का प्रयास कर रहे हैं। और दूसरी बात, जिन जिन के रुद्राक्ष या यंत्रों की प्राण प्रतिष्ठा की गई है, वो भी हम जल्द से जल्द सबको भेजने का प्रयास कर रहे हैं। आप स्वस्थ रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय जय अम्बे।
जी, मेरा नाम रवि कुमार सिंह है, मैं छत्तीसगढ़ रायपुर से हूँ। मैं गुरु दीक्षा भी लिया हूँ। इनके बताए मार्ग पर चलने की प्रयास तो पहले से भी कर रहा हूँ और आगे भी करता रहूँगा। और मेरा लोगों से यही कहना है कि इनके बताए मार्ग पर चलें। ऐसा इसलिए कि सच के मार्ग पर चलने वाले बहुत कम लोग मिलते हैं। ये सिर्फ कहते हैं भगवान से जुड़ो और साधना करो, और भगवान से बड़ी शक्ति तो कोई नहीं है। गुरु, गुरु के बाद भगवान, गुरु माता पिता और भगवान, ये तीन चीज को अगर हम लोग अपना लें अपने जीवन में तो फिर नहीं लगता है कि हमें किसी की जरूरत पड़े। हमारे लिए तो बस अब जो भी हैं सो गुरु जी ही हैं।
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध hasth rekha एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।